नमस्का दोस्तों स्वागों थे मेरा चैनल भानफूट विलेज लाइफस्टाइल मेरा नाम है सुपमान अगत्र मैं लेके आदाओ नाना वीडियो रिलेटेज विलेज लाइफस्टाइल दोस्तों आज इस वीडियो में देखाने बाला हूं कैसे फिसिंट्राफ से मुच्छ लाइक श्यार कोमेंट और सुस्क्रेब जरू कीजिए और साथ में बेल आइकन भी क्लिक कीजिए ताकि मेरा होर आने वाला वीडियो का नुठिक्रिकेशन अब तब पहले पहुंच होगे देखे दोस्तों अभी बारिस का मुसम आ गया है और बारिस भी चालू हो गया है ताहिकि बारिस में ताला वला सौब पानी में बहर जाता है वो मुच्छ ली खेत में चला जाता है वही मुच्छ ली पकड़ने के लिए हम जो फिशिंग ट्रेप बनाएं थे उसको लेकर हम खेत में जा रहा है यह देखिए ओ जोगा आ गया जहां से हम फिशिंग ट्रेक लागा के मुच्छ ली पकड़ने और देखिए इस जोगा में उपर से पानी बहर आए उसली को चारो तोरफ हम अच्छे से पहले मात देना होगा सा कि की कि परता है की और जाने हम फिशिंग ट्रेप बःटा हैंगे वहाँ होँआँ थोड़ा-सा गद्धा कोड़न देबाहा होगा वें जोग हो थसा ग जग जग्धा कर दना होगा ताहिकि फिसिंग ट्रैप kingdom अराम से बैट सके अज़र यह सब के उसके मेरें चारी त्रॉ आइना होगा वितींग ट्रैप नहा गार जाकर सुग विपiszा ना होगा कि एक का वे हम बैठा रही है घृषिंग ट्रैप कि यह देखिए फिसी तरफ के इसे हम बठा रहा है उसका दोनों साइड जो होल है वो आगे रखना होगा जोहां से मचली घुसेगा फिस दोनों साइड मिट्टी देखर अच्छी तरह से जाम कर देना होगा नहीं तो साइड से मचली निबल जाएगा अगे भी थड़ा उसका मिट्टी डाल देना होगा नहीं तो नीचे भी खोल रहा जाएगा फिर उपर में घास फूर्ष देखे ढगदाना होगा यह देखिए मेरा फेशिंग ट्रैप अभी सेटिंग हो गया है अभी इसको कुछ घंटों के लिए छोड़ देता है काकि अभी इसमें मुचली फंसेगा यह देखिए फिशिंग ट्रैप के आगे से केचे पानी जा रहा है इसी पानी में मुचली आएगा और फिशिंग ट्रैप में फंसेगा दोस्तों अभी कुछ घंटा हो गया चलिए देखते है कितना मुचली फंसे है अभी देखिए किदना इसमें मुचली आया है चलिए दोस्तों इसको और गौर लेके चलते है और मुचली निकालते है दोस्तों अभी हम गौर आभे अभी इसको थोड़ा सा पानी में साप कर लेते है चोलिए दोस्तों देखते हैं इसमें क्या-क्या मंचली फंसे है यह देखिए क्या-क्या मंचली उसमें फंसा होगा था दोस्तों आप भी इसे अजमाईए और फिस्टिम्ट्रा से मंचली पकड़िए दोस्तों इस वीडियो के बाद वाला वीडियो में देखाने वाला हूँ इस मोचली से क्या क्या रिष्वी बनाया जाते है दोस्तों मेरा वीडियो देखना के लिए बहुत बहुत धन्यवाद